Hello everyone, tech jethiya YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में सब्जेक्ट है BPSC 131 introduction to political theory. ये दिसंबर 2022 का क्वेश्चन पेपर है। इस वीडियो में हम आपको हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों क्वेश्चन पेपर्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे और उसमें आने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताएंगे और कितना लेंथी क्वेश्चन आता है, क्या क्या एग्जाम का पैटर्न रहता है और आपको कितना लेंथी लिखना चाहिए कितना नहीं, ये सब जानकारी हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। और ignou की स्टडी आपको कहाँ से करनी है ये सब बातें हम बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। इसमें time three hours, maximum marks hundred. इसमें नोट है, answer five question in all in about four hundred words each, each question is of twenty marks, attempt at least two question from each section. इसमें टोटल आपको पाँच क्वेश्चन करने हैं। फोर हंड्रेड वर्ड्स बोला गया है तो आपको सिंगल साइडेड कम से कम चार पेज भरने चाहिए। सिंगल साइडेड चार पेज भरेंगे तो चार सौ वर्ड्स हो जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप साढ़े चार पेज भर सकते हैं। हर सेक्शन से दो क्वेश्चन कंपलसरी हैं, टोटल पाँच करने हैं। सेक्शन वन है, question number one, write a note on the legitimate use of power. सारे क्वेश्चन इसमें बीस बीस नंबर के दिए हुए हैं, ऊपर ही लिख दिया है नोट में। Question number two, political theory is dead, comment. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पॉलिटिकल थ्योरी से रिलेटेड एक क्वेश्चन इसमें अवश्य मिलेगा। हम ये नहीं बोल रहे कि सेम क्वेश्चन मिलेगा, लेकिन पॉलिटिकल थ्योरी is dead इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा और वो घुमा फिरा के थोड़ा पूछा जा सकता है, लैंग्वेज चेंज हो सकता है। Discuss the Marxist critique of freedom, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप अवश्य पढ़ लें। क्वेश्चन नंबर फोर है, elaborate the interrelationship of equality and liberty, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले आया हुआ है ये जून में भी, तो इसको अवश्य पढ़ें। इसके बाद सेक्शन टू है, question number five, write short notes on the following in two hundred words each. Two hundred words each में लिखा हुआ है तो यानी दोनों दस दस नंबर के हैं। Social justice and nature of rights, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। अगर टू हंड्रेड वर्ड्स में बोला है तो आप इसको सिंगल साइडेड दो पेज इसमें, दो पेज इसमें, ये आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे। Question number six, write short notes on the following in two hundred words each, types of democracy, meaning of gender, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो इसमें टर्मोलॉजी है ये सारी इंपॉर्टेंट दी हुई है। Question number seven, discuss the communitarian theory of citizenship. Eight है, elaborate the interrelationship of state and civil society, ये क्वेश्चन नंबर एट भी इंपॉर्टेंट है। इसमें टोटल आठ ही क्वेश्चन है। यहाँ पे ये इंग्लिश मीडियम का क्वेश्चन पेपर ख़त्म हो गया और इसके बाद ये हिंदी मीडियम का प्रश्न पत्र शुरू होता है। इसमें देखिए BPSC 131 राजनीतिक सिद्धांत का परिचय, दिसंबर 2022 का क्वेश्चन पेपर है। समय तीन घंटे, अधिकतम अंक सौ। इसमें सारी सेम बातें दी हुई हैं।
नोट यहाँ पे दिया है, कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर लगभग चार सौ शब्दों में दीजिए। प्रत्येक प्रश्न बीस अंक का है, प्रत्येक भाग में से कम से कम दो प्रश्न चुनिए, यानी दोनों भागों में से आपको कम से कम दो तो करने हैं और टोटल पाँच क्वेश्चन करने हैं। इसमें भाग एक है, इसमें पहला प्रश्न है सत्ता के वैध उपयोग पर एक टिप्पणी लिखिए। इसमें सारे प्रश्न बीस बीस नंबर के हैं, ऊपर लिखा हुआ है ये बात। और 400 शब्दों में आपको अगर आंसर देना है तो सिंगल साइडेड चार पेज मिनिमम और साढ़े चार पेज मैक्सिमम भरने चाहिए। प्रश्न नंबर दो, राजनीतिक सिद्धांत मर गया है, टिप्पणी कीजिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पूछा जा सकता है। प्रश्न नंबर थ्री, स्वतंत्रता की मार्क्सवादी आलोचना की चर्चा कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर, समानता और स्वतंत्रता के अंतर संबंध की व्याख्या कीजिए, ये भी यहाँ तक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। इसके बाद भाग दो है। भाग दो में ये प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित पर लगभग 200 शब्दों में टिप्पणियाँ लिखिए। 200 शब्दों में टिप्पणियाँ हैं तो आपको सिंगल साइडेड दो पेज से ढाई पेज आप भर सकते हैं। दो दो भरेंगे तो भी आपको इनमें दस, इसमें दस, दोनों में बीस नंबर मिल जाएंगे। पहला सामाजिक न्याय, दूसरा अधिकारों की प्रकृति, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं, इनको अवश्य स्टडी करें। इस टर्मोलॉजी पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। शॉर्ट नोट्स में शॉर्ट नोट में जितने टर्मोलॉजी यूज होती है सारी इंपॉर्टेंट है। इसमें भी ये सेम 200 शब्दों में पूछा हुआ लोकतंत्र का प्रकार, जेंडर का अर्थ, ये भी इम्पोर्टेंट है, इनको आप अवश्य पढ़ लें। इसके बाद है प्रश्न नंबर सात, नागरिकता के समूहवादी सिद्धांत की चर्चा कीजिए। प्रश्न नंबर आठ, राज्य और राजनीति नागरिक समाज के अंतर संबंध की व्याख्या कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर आठ। और इसमें यहाँ पे टोटल आठ ही क्वेश्चन है। यहाँ पे क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो जाता है। अगर आपको ignou के Solved Assignments की वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे हमारी प्लेलिस्ट है ignou Solved Assignments की, उसमें जाके अपने असाइनमेंट्स देख सकते हैं, अपने अपने सब्जेक्ट्स के हमने उसमें डाले हुए हैं। अगर आपका सब्जेक्ट उसमें नहीं मिलता है तो आप कमेंट में बताइए, हम उस पर वीडियोज़ लेके आएंगे। ignou के Solved Assignments आप वीडियो से देख देख के लिख सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। जाइए और वीडियो देखिए। अगर वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।